अभिनेता सुशान्त सिंग राजपूत के श्राद कर्म को पटना के राजीव नगर स्थेत उनके निवास्थान पर पूरा किया जा रहा है सुशान्त ने 14 जून को अपने बांदरा स्थित अपार्टमेंट में खुदकुशी कर ली थी सुशान्त का यूँ चले जाना हर किसी को स्थब्द कर गया था सुशान्त के फैंस अब तक इस गम से बाहर नहीं आपा रहे हैं आज 27 जून को पटना में सुशान्त के घर पर ब्रहंभोज का आयोजन किया गया है यह सुशान्त के श्राद कर्म से जुड़ा आखरी कर्म है दुख की इस घरी में सुशान्त के परिवार नेक संदेश जारी किया है इस संदेश में सुशान्त की प्यांस के लिए भी खास संदेश है संदेश की शुरुआत में लिखा है अलविदा सुशान्त दुनिया के सुशान सिंग राजपूत हमारे लिए बस गुलशन थे वह मुक्त उत्साही, पातुनी और अविश्वस्निय रूप से उजवल थे वह सब कुछ के बारे में जानने के लिए उत्सुक रहते थे उसने बिना सयम के सपने देखे और उन सपनों का पीछा शेर दिल से किया वह परिवार का गौरफ और प्रेड़ना थे उनकी दूरबीन उनकी सबसे कीमती वस्तु थी जिसके जरीए वह सितारों को देखते थे हमें सबको यह स्विकारने में काफी वक्त लगेगा कि उनकी हसी अब हमारे कानों में कभी नहीं गुझेगी कि हम उसकी चमचमाती आँखों को फिर से नहीं देखेंगे यह है कि हम विज्ञान के बारे में उसके अंधीन विचारों को फिर से कभी नहीं सुन पाएंगे। उनके जाने ने परिवार में एक ऐसा शून्य पैदा कर दिया है जो अब कभी नहीं भरेगा। इसके साथ ही सुशान्त के परिवार ने अपने शोक संदेश में सुशान्त से जुड़े समान को लेकर किये गए एहम फैसले का भी जिक्र किया है। के दिल के करीब रहे छेटरों सिनेमा विज्यान और खेल जगत में कदम रख रहे युवां को सपोर्ट करेगा पटना के राजीव नगर में इन जिस घर में उनका बच्पन बीता हमने उस घर को सुशांत की याद में समारक में बदलने का फैसला किया है उनकी हजारों किताब दूरबीन, फ्लाइट सिमुलेटर, गिटार, फनीचर एवं अन्य चीजों को प्रदर्शित करने का फैसला किया है हमारी हार्दिक इच्छा है कि उनके प्रशन सक उनसे जुड़े रहें सुशांत के इंस्ट्राग्राम पेज को करोडों को प्रशन सक फॉलो करते हैं हम उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स, फेस्बुक, ट्वीटर और इंस्ट्राग्राम अकाउंट को लेगिसी अकाउंट की तरह चलाए रखना चाहते हैं जिससे की सुशांत के दिल का रिष्टा उनके प्रशन सकों के साथ हमेशा जुड़ा रहे सुशांत के परिवार की तरफ से जारी हुए इस शोक संदेश ने सुशांत के करोडों फैन्स को एक बार फिर भावुक कर दिया है ब्यूर रिपोर्ट इट्वेंटिफोर